पीएस्ट जयाँस सीटेट दे तयारी के में करनी है इसलेए खास करके जड़े विद्यारती पहली पीएस्ट जया एजनगा जरूरी है कि कि अवेलिबल है इक ही एपरोचई जम्दे की की रस्ते ते मेरे लिए केड़ा रस्ता बेस्ट है अजिया कोई मेरे वाइदा नहीं है कि मैं मेरी वीडियो दिखोगे तो मेरे यूट्यूब चैनल फॉलो करोगे तो 130-150-140 मार्ग साजानगे तो एक सोवी मार्ग साजानगे अजेहा नहीं है कुछ भी नहीं है मेरे वह बो कोई वाइदा नहीं है जिन्ना तुसी करोगे जिननी तो अड़िच मोटीवेशन होएगी और तुसी मेनत करोगे अपने आपते साइंटिफिक एप्लीकेशन अपलाई करोगे साइंटिफिक वह मेक्सिम्म माक्सा आ सकते हैं उसलिए जनाना जरूरी है कि अब तो पहला मैंनु मेरी कमदोरी मता हो बनु मेरी तक नपता हो में बनु पॉजितिव पता हो वे पॉजिति विछ की है कि पंज जह सब्जेक्ट ने पर है पेपर भी है अगे चलके गल कर देघंए से CDP है चल जी दियां बेशिक बेशिक थियोरी जेदे विच आंदिया ने सो यह लगपग सारा ही तुसी सारा टोटल टोटल तुसी बेड जां डियल एड विच पढ़िया है अंडरस्टेंडिंग दा लर्नर एंड लर्निंग एंवार्मेंट जां साइकॉलोजी दी बुक जोड़ी तु ओ इजी ली माइंड विच जांदी है सो बियड दियां जडियां किताब भाहन साइकॉलोजी दियां नॉर्मली पहले दूझे सेम विचे सलेबस लगबग सारा कंप्लीट हो जांदा है सो उसे नूहीं कंसेप्ट नूं समझनली जड़े पीस्ट विच आने हन उना नू समझ माईब औक क्योंकि और वारों आया है यह पद्धा देना है ना हो सकता है किसे लीом जड़ी मध्स इन्वायर्म स्ट्टी ऑख़ यह ऑब ला ऑखना है कि मिन औक हो देंगा है उख लालक लगता है ओ अदे लिसाथनों सब तो विक्स केडिया को जाना है हना है जो दी निचरनू समझ लाइना चाहिए है कि लेंग्विज की फुछा जाना है दो पैराग्राफ अन्हें हम दो पैराग्राफ आने हम ईससे तियारी किन्य कुछ नहीं ओखना है क्पाट के उसनु सॉल करनी यह स्टैटेगिस जहां किते यू जोर हजे नहीं लोना चाहिए दा क्योंकि कई वरी होंदा है कि कई वरी इनने पूर पैसेजिस पाई हुंदे आखास तक पंजाब बीच के पैरा पढ़न तो बिना ही उत्तर समने पाई हुंदे हन सो क्योंकि सारे पंजाब दे हो पंजाब भी पढ़ी होईगी मिननू लगदा है कि तो अड़ा सब तो स्ट्रॉंग एरिया ए होएगा ग्रामर दा पोर्शन बहुत कट हुंदा है दो चार पंज दे करीब सवाल जड़े ओवी पैरेज पुछे जान देने वो ग्रामर दे हो सक सो पैडागोजी दे कॉष्चन जड़े ने मतलब के पंजाबी नू टीच किद्दा करना है तुसी कॉष्चन भी पुछ रहे हो कि की जी मिनू पंजाबी दे एक्स्रा कॉष्चन दा स्वालना जवाब देना पाएगा देखो इते पैडागोजी पंजाबी पुछी गई है जे तुसी इलेक्टि पंजाबी पड़ी या था पंजाबी तुसी अलीजी बाल हो गए हो सो पैडागोजी ऑफ पंजाबी दे कॉष्चन सॉल्व करन लई जो एप्लिकेशन ने और फिर एहे पैडागोजी कल थूरीज चाइल्ड डॉल्मेंट दिया थूरीज वाइगास् दूसरे 15-15 स्वालां वीच है इसी तरह इंग्लिश दा है हां मेरे ख्याल विच जे तोड़ी बैक्राउंड तुसी इंग्लिश स्कूल चो पड़े हो हम जड़े ओ हो सकता है को अनुप पंजाबी थोड़ा जयते आं देना पवे हना जे तुसी पंजाबी रूरल अलाके च तोड़ी ज्यादा करनी पहेगी लेकिन नाले 15 यह बारां प्वेश्च पैडागोजी दे आंगे पैडागोजी देख एक इसे लेंगज नुटीच करना है इसे इंग्लिश लेंगेज टीच करना है ते मातपाशन टीच करना है सो थोड़े जैडिफरेंस हो सकते ने है एवी और एता करामागाही अगे है मैट्स मैट्स वी तुसी जड़ा है जड़ा ए पेपर वन है ओधी गल हो रही है तुसी जड़ी है चौथी पंजवी शेमी सत्मी अठमी तक हना एथे तक दिया सत्मी तक लगबग ए पुसकां पढ़ सकते हो ओधिया एक्सराइस कर सक देखो जे नहीं करना ता तुसी प्रीविएस यर्दे पेपर नो सिद्धा सॉल्व करना शुरू कर दो एंवायरमेंट दा भी इस से तरह है के तुसी चौथी पंजवी शेमी सत्वी अठमी दिया बुक्स पढ़ोगे हुन एदे विच्चो केड़ा एरिया तो अड़ा वी जड़ा का अट पड़िया है जेदे कंसेप्ट का अट क्लियर हन फिर उस तो शुरू करना चाहिए इना सारें विच्च सब तो ज्यादा जरूरी इससे लिए ओ प्याजे वाइगास्त की कंस्ट्रक्टिविजम बिहेवरिजम कोगनेटिविजम ए सारा कुछ बन जाना इंक इन्वार्मेंटल स्टडी विच विच वी इससे तरह हुएगा तो यह पेपर वन दी गल रही अगे जाके मैं कुंक्लूड कर दा हां कि बैटर तो अडेली की रहेगा इते सिर्फ ए गल किती है कि जिए शॉर्ट में चुछ तुसी करना है तो प्रीविएस येर दे पेपर तो शुरू कर दो और जो रिसोर्सस तुसी पहला अवेलेबल तो अडेको नेड़े है ओ उना तो शुरू कर दियो नेक्स्ट जिड़ा पेपर है साडेकोल पेपर टू है पेपर टू दे विच फरक की है सिर्फ चाइल्ड डवेल्मेंट एंड पेड़ागोजी कंपल्सरी जो 30 मार्क्स है जो पिछे गल करके हैं सारा कुछ ओही एप्लिकेवल होना है क्योंकि सारा स्लेबस सेम होंदा है अच्छा कई वारे ते एद्दा हो जांदा है कि पेपर व आस तक ली है इसलिए थोड़ा उखा होना चाहिदा है पर कुछ भी हो सकता है that is why यह आपा पेपर डिसक्स करते हैं पेपर 1 cdp करते हैं पेपर 2 डिसक्स करते हैं तुसी दोना दी एक्ससाइज लगातार करनी है लेंग्विज कंपल्सरी जो पिछे गलां करके आया है के 15 नंबर दे पैराग्राफ ओंगे 15 नंबर दे पैड़ागोजी लगपग हना दो चार कॉस्चन इदर पच्छे हो सकते हैं तो ओई पैड़ागोजी एथे एही अपलाई होनी है इससे तरह लेंग्विज हना जे वीक है तहां इंग्लिश ते तुसी फोकस करोगे पंजाबी पंजाबी ते ज्यादा फोकस करोगे सो इदे विचे मैट्स दे लगपग टोड़े वीबाई कोश्चन वीबाई कोश्चन साइंस दे होंगे फॉर वीबाई और बाकी 10-15 दे करीब तो अड़े पैड़ागोजी दे कोशन होंगे टोटल ए 60 दे कोशन हो जांगे इत थे की पढ़ना जुरूरी है थे मैथ साइंस वालिया नूं छे मी तो किन्रे तक तुसी चे मी तो दसमी तक दे जे लिए लीजिबल होना है इत मीज चे मी तो दसमी तक दी NCRT दी बुक्स जाँ पंजाब स्कूल एजुकेशन बोड दी बुक्स ओवी NCRT ते ही बेस्ट में ज्यादा फर्क नहीं है उना नो तुसी हां तो तुसी कॉंफरेबल के देच जादा हूँ देखो मोटिवेशन ते समझ लगना ज्यादा जुरूरी है जै पंजाब स्कूल ब तो यह मतलब है कि बहुत होली पढ़ना उना नू किमें पढ़ना है हाइलाइटर लेकि जाएपैंसिल लेकि उसनों अंडरलाइन करना है मेन पॉइंट ओधे विच्चों जड़ेने ओधे तुसी खुद नोर्स बना सकते हूँ किसे बनाए हो नोर्स नो पढ़ना थे इसट्रीम जो है हो मैच साइइन्स आ जगाते सोशल साइन्स है इते एसस्टी होगी सो एसस्टी डे विच्टो आनो हिस्ट्री बेल लग पग बारां पंदराकोशन और या प्लस जिग्रफी धे कुशन आजांगे फ्लस पोलिटिकल साइंस है कॵ्चन आ जांगे एक स्कुम ऑपन्धराज के चल रहे हैं पंधराजी है और प्लस दी पैडागोजी यह पैडगोजी ओफ कुछ अधर कोशना फिर CDP अपलाई होनी है एदे विच्ट कोछ एक चीजा एड हो जान दियाने के गुरूप एक्टिविटीजे गुरूप मैथर बैटर है जरी सोशल इंट्रक्शन होंदा ओ बैटर है जिए बच्चा सोच दा है इसारे नुक्ते ने राइट आंसर हों देरें जड़े मैं बोल रहा हां लिए लिए कि मैं इसली बंदा है कारण की है कि वह बला पॉर्शन गदा इथ है मैते सांसी जी आफिंट इसांसी ख़िए बिच्चों आ इंपक्ष्चन अन गिनत बहुत ज्यादा बं सकते हैं एदेविच्चों ज्यादा मतलब जैदेविच्छं मेसम सोगोर्शन बंदें त तो इते रेपीटिशन सीडी जह तुसी प्रिंसिपल बार लग बग पुछे जाने हैं सो अधे ज्यादा मेनत दी जरूरत पहेगी जे तो ड़ा होने इना चो एदेखना है कि तो अड़ा केड़ा एरिया वीक है जिस दा हिस्ट्री वीक है हिस्ट्री नहीं हो सब तो पहला चकेगा छीमी क्लास दी इस्ट्री तो शुरू कर देगा सत्मी अठी नावी दस्मी हां कली इस्ट्री दे जिए ज़ते बूर ओजानने हो तो शिफ्ट करो जिए ओग्रफी विचश्ट करो प्लिटिकल साइंस बेच ईच बेस्ट सोर्स एक द नहीं लर्न करते हो तो बोर हुंदे हो इंट्रस्ट कट जन्दा है थक जन्दा है दमाग जो तो वराइटी ऑफ मेथट अपलाई गर दे हो ते दमाग ताज़ा रहनदा है उसनों चेंज मिल दी है इन्फोमेशन ज्यादा ब्रेंच रिटेन हुं दिया है तो मैं यह सुझेस्ट कर दा हां कुछ एक पॉर्षन रीड वी करो सिर्फ यूट्यूब चैनल ही ना देखी जो कुछ चीज जहां देखें जिदा एंसी आटी दी बुक पी पंजाब स्कूल एजूकेशन बोर्दिया और राइट भी करो ना नोर्स भी कुछ बना लो जड़े आखे लगदे उस देबना लो महलोपया ज़े लगदा है वगस्त की अखा लगदा है यह तो हिस्ट्री दे कुछ पीरड अखे लगदे हैं जोग्रिफी दा कुछ पार्ट अखा लगदा है प्लिटिकल साइंस पार प्लिटी है तो ऐसी कलर नो याद कर दें तो इन्फोरमेशन जाद आयां दी है तो अदेक दो कोश्चिन इस तरह वी बाद दूस वह लोगदा होंगे सो रीड भी करना है राइट वी करना है लिसन भी करना है उसलिए यूट्यूब ते भी देखते हो पर उस नहीं वी बद नेक्स्ट है तोड़ा रीडिंग राइटिंग लिस्निंग ते स्पीकिंग और डिसकेशन चो नहीं आगए श्पीक भी कर देओ दूसी तो यह सारे मोड अपलाई करो में दो मैथ साइंस डिसक्स कीता है सोशल साइंस डिसक्स कीती है इस तो इलावा फीजिकल एजुकेशन है सिम्रण जीत सर तो नों त्यारी पूरी करवान के पूरी करौन के क्योंकि उना को फुल टाइम है बड़ी अच्छी टेक्नीक नाल मुल्टी मीडिया नाल इमेजेज नाल बड़े-बड़े वधिया तरी तो होम साइंस है तो बेसिक सोर्स सिंपली है के एंसी आइटी पंजाब स्कुलो बोड जेना खताब बनु तुसी पढ़ाना है वह तो अनु तडियां पढ़ियां होनियां चाहिए हां हां जे बोड जाप बुक्स वेच एमसी को कॉस्चन दे उना नू सॉल कर सकते हैं इस प्रिवियस नॉलज के स्विच जादा है एक पॉइंट है जिस विच प्रिवियस नॉलज जादा है उसनु थोड़ा कट टाइम बद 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 दिता जा सकता है अच्छा तुसी किनिया अटेम्ट प्या स्टेट यां दे चुक्के हो जेड़ा फर्स्ट अटेम्ट दे रहा है ऑसनी स्रैटरजी कोई होगे जैए शेकंड उडा है ओप लेजस्ट हो लर्न किते नुए प्लाई करेगा सेकंड जो पहलेविच गलतिचा किती हैं कि याद करेगा के मैं पहले एकजाम चे गलतियाह किती मेरा इस आपॉर्शन वीक सी और r יש और वीक नू थे जयादा फोकस करेगा दूसरे अटेम्ट विच करने ली ओके ते जड़ा फर्स्ट अटेम्ट वाले हन उना नो प्रीविएस येर दे पेपर ज्यादा सौल करने पहने हैं क्योंकि उना नो एक्सपीरियंस नहीं है पहला जे पीएस्ट दे रहे हो तो पीएस्ट दे ही पेपर फुड़ तो उस्तों बाद तुसी सीट दे भी पेपर फड़ सकते हो जेकर टाइम है तो पीपर ले मेरे खेल लो मिल जान देने हो सकते मैं भी प्रोइड करता हैं को लगभख सारे पेपर पहे होए ने अगला में थर्ड केड़ा है एमें दसना चानना हां प्रीविस हेपी एगल हो लिए प्रीविस यह दे एंसी को कोशिशन पॉर्शन विच भी हो सकते ने ते अच्छा सीट एगल हो चुकी है नेक्स्ट है एक चीज की हो सकती है के के कंसेप्ट दी वीडियो देखी for example मैं देखी के ग्रोथ की है डेवल्पमेंट की है मैं चूरेशन की है लर्निंग की है सारे पॉइंट कंसेप्ट जड़े है मैं लर्न कर ले ते बाद विच उना कंसेप्ट दी टेस्टिंग उन्ते लग बग मालो वी ती कोश्चन बने हो ने तुसी उना जवाब देंदे हो इदे विच की है के कंसेप्ट जांद तुसी बुक तो पढ़ों के यूट्यूब तो पढ़ों के फोर एक्जमपल मैं ही एक कंसेप्ट पढ़ाये तो उस तो बाद में ता वी ती कोश्चन एही कंसेप्ट से बेस्ते ही टीचिंग ते बेस्ते बनाये तुसी उना दे उत्तर दिन्दे हो और मैं यूट्यूब ते नी बोल रहा हूं तर जो भी टीचिंग लर्न अगरिंग मैनेजमेंट सिस्टम होंदा है तुस उसानों खरीद आ पेंदा है खरीद आ जा चुका है ओड़ी विच तुसी तवन वी ती कोश्चन ओधे रिलेटेट पाद ते जाने है ओ तुसी आंसर दिन्दे हो आंसर दें तो बाद किसे बच्चे दे वियां दे विचो गलत ने किसे दे पांच गलत ने किसे दे दो गलत ने किसे दे तीरह गलत ने सो हर एक दी वीकनेस ते ओ पॉजिटिव नेग्टिव पॉइंट वक्रे वक्रे होंगे इना दे विचो कॉमन जेना दे मनलों के किसे दे प्याजे दे ज्यादा कॉश्चन गलत ने होते फिर डि तो यह है कंसेप्ट एंड टेस्टिंग टेस्टिंग मीन के नाल ही दो मोस्ट इंपॉर्टन के फीडबेक तो इड़े एक एसिस्टम अपना चांदे हो ताम मिन्नू क्योंकि मेरे नाल देस्टी वे ने उपे कर चुके ने तो यह थोड़ी जी मार्जनल फीस रखनी पाएगी कंसेप्ट ए फ्रीच करवाई जानगे और जो टेस्टिंग है फीडबेक देनी है उदल ही तो इन्हों रिजिस्टर होना पाएगा मेरी ख्याल चे शायद मैं एक मनलो एदे सो कॉश्चन पाना है शायदो दसर पर फीस रखां वीर पर फीस रखां मिन्नू कुछ नहीं पता ऑची कस्था अचांते हो तो किनो कमेंट करके दस्ट उसका एस थiest चाहरी कारना चौन दे हनक्यों backed mcq question फिर खुध भी फ्रेम करने पहने हैं ज्यडे फ्रेम और पिछले साल दे पेप्राण の देख दे हूँया कि फछले सालल ले पेप्र वक्रे डिसकस होंदे सो एक अन् औस मेरे मेरे मताबक की कुछ है अप्रोच है टेस्ट एन super वाया साइस्ट कर सकते हैं मार्केट चो पूरे पेपर मिल देहन उननों सॉल्व कर सकते हैं पर नवे कोश्चन बनाने ओ एक एक्सपर दा कम ही होईगा सो बुक्स बगेरा ज्यादा नहीं कुछ देखनीया मैं सिर्फ सुझेस्ट किता है दो सिर्फ दो तरह दिया बुक्स जे रीड करनीया है एक ता एं psychology book learning understanding the learner and learning environment जीडेवी तोड़े नाम हन तोड़े युनिवस्टी दे मताबक ओना नू फॉलो कर सकते हो नोट्स बने बनाए लेंदी बजाए हां मिल दे है समझांदा है गुड है ना किसे चीजनों नहीं है खुद नोट्स ओके पार्स दे बनाए जान सो में ख्याल्ट इस मुदापक थियारी करनी चाहिए है जह किसे ने बहुत ज्यादा ब्रीफ करनी है कोई भी complex system चनी जाना यह करना इस तरह नहीं करना फिर तुसी simple previous year paper हना आगा तो concept दिया video concept दिया video जड़े ओखे लगदे हैं जड़े सोख्या चडवी सग्वियो प्लस टेस्टिंग बास प्लस टेस्टिंग कोई सो सब तु ज्यादा है क्योंकि टेस्टिंग देविच फीडबेक मेलनी है फीडबेक तो जुदो में फीडबेक मिलता है लिगना हो दो नाली behaviorism apply हो जंदा है फिर री प्लान करना रीथिंक कहने रीथिंग करोंगे रीथिंग करके उस नू फॉर्चिवीतिटी नू और Si느 निंगतीविटिवीटी नू positivity convert करांगे अपनी performance नो improve करांगे so a method मेरे मताबक है जी अच्छा लगे तो अपना सकते हूँ बाकि comment करके दस सकते हूँ कोई question होए doubt होए पुछ सकते हो learn to actualize Dr. Teerat Singh thank you